Hello friends, welcome to my Study Fit Of Physical Education channel. दोस्तों, यह एमपी सुपर टेट जो वर्ग टू है, UPTGT 2024-25, UPLTGREAD, Rajasthan PTI, BPSC tre4 सभी के लिए वीडियो है। यह practice set number 5 है। दोस्तों, डेली बेसिस में इंग्लिश हिंदी दोनों में प्रैक्टिस करा रही हूँ। जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता तब तक मैं डेली बेसिस पे कराती रहूँगी। बस मेरे साथ आप कंटिन्यू लगे रहिए, क्योंकि लगातार में बहुत शक्ति होता है, कंटिन्यूटी में शक्ति होता है। दोस्तों, जैसे कि एक आध क्वेश्चन जो गलत हो जाते हैं मेरे ही गलती के कारण, जानते हुए भी, क्योंकि दोस्तों जो दो तीन घंटा चार घंटा मेहनत करता है उसके दिमाग थोड़ा सा अनबैलेंस हो ही जाता है। तो जैसे कि मैंने उसमें बताया था, जो रिले रेस का जो दूसरे, अ, लेन का स्ट्राइकर था 7.04 होगा, मैंने कुछ और बता दिया था, तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगी, आप टेंशन न लीजिए। और जो भी कमियां रहे कमेंट में ज़रूर बताया कीजिए, क्योंकि जो भी चीज़ें होंगी हम सब मिल करके उसको सॉल्व करेंगे, और जिस क्वेश्चन का आंसर नहीं आएगा हम सब मिल करके उसको खोजेंगे, लेकिन रुकेंगे नहीं। बस ये जानिए कि रुकना नहीं है, चलना है। रुकने का नाम मौत होता है और जीवन चलने का नाम है। तो हम चलते रहेंगे, गलतियाँ सुधारते रहेंगे। तो चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 1 है दोस्तों कि यह मांसपेशी की चोट है। तो दोस्तों, is this a muscles injury. तो मांसपेशी या टेंडन की चोट जो होती है हमेशा उसे क्या कहते हैं हम, खिंचाव कहते हैं। मांसपेशी या टेंडन की चोट को हम स्ट्रेन या खिंचाव कहते हैं, और लिगामेंट की चोट को हम मोच यानी स्प्रेन बोलते हैं। याद रखिएगा, कई वीडियो में मैंने बता चुका है इसको। एंड जैसे कि जो हमारा लिगामेंट होता है वह दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ता है, और जो हमारा टेंडन होता है कंकाल मांसपेशियों को हड्डियों से जोड़ता है। आपको दोस्तों सभी इंजरी के बारे में अच्छे से जानना है, जैसे कि आपका स्ट्रेन स्प्रेन क्या है, इसके कितने प्रकार होते हैं। कभी-कभी डिटेल में पूछेगा, डीपली पूछेगा तो वो भी पूछ सकता है। इसलिए आप स्पोर्ट ट्रेनिंग के Playlist में जाइए, वहाँ पे मैंने हर एक इंजरी का अच्छे से थ्योरी सेशन में कवर कराया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 2 है दोस्तों कि कोशिका का पावर हाउस कहलाता है। What is the called the power house of cell. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कोशिका का पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है, लेकिन इसके बारे में अच्छे से जानने के लिए आप एनाटॉमी फिजियोलॉजी के Playlist में जाइए और अच्छे से मैंने बताया हुआ है कि कोशिकीय श्वसन क्या है। जैसे कि श्वसन दो प्रकार का होता है, बाह्य श्वसन और आंतरिक श्वसन। बाह्य श्वसन के अंतर्गत हमारा फेफड़ों में श्वसन होता है, जो हाँ, सांस हम हवा अंदर ले रहे हैं बाहर छोड़ रहे हैं उसको कहते हैं बाह्य श्वसन। इसमें हमारा फेफड़ा शामिल होता है। इसमें दो प्रक्रियाएं होती है, बाह्य श्वसन में दो क्रियाएं होती हैं, इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन। श्वास अंदर लेना इंस्पायरेशन, श्वास बाहर छोड़ना एक्सपायरेशन।
उसके बाद क्या होता है, जब उसके बाद बाह्य श्वसन में inspiration, expiration and exchange of gas होता है। जो फेफड़ों का एल्वियोलाई होता है उसमें गैस एक्सचेंज होता है, यहाँ से पल्मोनरी धमनी से जाता है अशुद्ध रक्त फेफड़ों में, और पल्मोनरी धमनी में जो है आ, से कार्बन डाइऑक्साइड फेफड़ों में चला जाता है और एल्वियोलाई से ऑक्सीजन रक्त में आ जाता है और रक्त शुद्ध होकर के कहाँ जाता है, पल्मोनरी शिरा के द्वारा बाएं अलिंद में, फिर बाएं निलय में, बाएं निलय से एरोटिक वाल्व के रास्ते महाधमनी यानी एरोटा में, एरोटा से जो बहुत सारे शाखाएं निकलती हैं उसके बाद उन सभी से कोशिकाओं में जाता है। कोशिका में जाने के बाद सबसे पहले कोशिका द्रव्य में जाता है, जिसमें जहाँ पे ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया होती है, आंतरिक श्वसन जिसमें कोशिकीय श्वसन कहा जाता है। कोशिका में जाने के बाद ऑक्सीजन जो है हीमोग्लोबिन लेकर के जाता है कोशिका के पास, और कोशिकाओं में जाकर के कोशिकीय श्वसन होता है जिसे हम आंतरिक श्वसन कहते हैं। वहाँ पे सबसे पहले वह कोशिका द्रव्य यानी साइटोप्लाज्म में पहुँचता है, जहाँ पे आपका ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया होती है, अनएरोबिक रेस्पिरेशन होता है, अनाक्सी श्वसन होता है जिसमें टू एटीपी का निर्माण होता है, टू पायरुविक अम्ल का निर्माण होता है। फिर वही टू पायरुविक अम्ल जाता है कहाँ पे, माइटोकॉन्ड्रिया में, जहाँ पे क्रेब्स चक्र होता है जिसको साइट्रिक एसिड चक्र भी बोलते हैं। तो माइटोकॉन्ड्रिया में जो एरोबिक रिस्पायरेशन ऑक्सीजन की उपस्थिति में भोज्य पदार्थों का विघटन होता है, जिसके तहत एक ग्लूकोज के जारण से छत्तीस एटीपी का निर्माण होता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि एक ग्लूकोज के जारण से टू एटीपी आपका ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया में कोशिका द्रव्य में और छत्तीस एटीपी माइटोकॉन्ड्रिया में। तो माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में भोज्य पदार्थों का विघटन होता है, यानी कि एरोबिक रिस्पायरेशन यानी वायवीय श्वसन होता है, यानी कि जो भी ग्लूकोज का एटीपी का में निर्माण जो है ऑक्सीजन के सहायता से होता है। ऑक्सीजन नहीं होता तो जो भी हम खाते हैं वो सड़ जाता, ऊर्जा नहीं बनता। इसलिए हमारे शरीर के लिए ऑक्सीजन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हमारे जो भोज्य पदार्थ जो हम खाते हैं उसको ऊर्जा बनाता है हमारा ऑक्सीजन। तो वो कहाँ पे बनता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया में बनता है। तो जो एटीपी होता है जहाँ जहाँ हमको ऊर्जा की आवश्यकता होती है वहाँ वहाँ एटीपी को भेजता है और हमारे पेशियों में ग्लाइकोजन के रूप में जमा होता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हमारा पावर हाउस ऑफ सेल क्या है, ऊर्जा उत्पादन की फैक्ट्री है हमारा माइटोकॉन्ड्रिया। क्वेश्चन नंबर थ्री है, सामान्य पाठ्य योजना की तुलना में विशेष पाठ्य योजना होती है। Special lesson plan as compare to general lesson plan. तो दोस्तों जो जनरल लेसन प्लान है उसके अपेक्षा जो विशेष स्पेशल लेसन प्लान होता है वो छोटा और विषय केंद्रित होता है, ठीक है, शॉर्ट एंड टॉपिक फोकस्ड। मैं लेसन प्लान पर एक अच्छे से वीडियो बनाऊंगी दोस्तों जिसमें अच्छे से समझा दूंगी। क्वेश्चन नंबर फोर है, क्रिकेट के खेल में जमीन से विकेट की ऊंचाई कितनी होती है? What is the height of the wicket from the ground in the game of cricket. जैसा कि आप जानते हैं क्रिकेट के खेल में जो हमारा होता है वो अट्ठाईस इंच होता है। विकेट की ज़मीन से ऊंचाई कितनी होती है? अट्ठाईस इंच, याद रखिएगा। तीन विकेट होता है।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार का ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। एंड आगे है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव है, खेलों में जांच और माप के महत्व के संबंध में निम्न में से कौन सा सही है? तो खेलों में which of the following statements the correct regarding the importance of testing and measurements in sports. तो टेस्ट और मेजरमेंट का हमारे स्पोर्ट्स में क्या महत्व है दोस्तों? तो इसके द्वारा हम अनुसंधान और प्रयोग करते हैं, यानी कि फॉर रिसर्च एंड एक्सपेरिमेंटेशन, भविष्य में उपलब्धियों को जानने के लिए हम क्या करते हैं, टेस्ट और मेजरमेंट का उपयोग करते हैं, यानी कि to know the future achievements. And खिलाड़ियों के वर्गीकरण के लिए फॉर क्लासिफिकेशन ऑफ प्लेयर्स, भागीदारों की जरूरत को पता लगाने के लिए the find out of needs of the stakeholders. ठीक है, तो ये सभी के लिए आपका उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number D. Question number छः है, हृदय के दाहिने निलय से रक्त बहता है। Blood from the right ventricle of the heart, heart flow into. तो आप सबको पता है दाहिने भाग में चार कक्ष होते हैं, ऊपर के दो भाग, दो कक्ष को हम अलिंद कहते हैं आर्टियम, और नीचे के दो भाग को निलय यानी वेंट्रिकल कहते हैं। और जो हृदय का दाएं वाला भाग है, दाएं अलिंद दाएं निलय में अशुद्ध रक्त बहता है, और बाएं वाले भाग में दाएं बाएं अलिंद बाएं निलय में शुद्ध रक्त बहता है। तो दाएं अलिंद में समस्त शरीर के अशुद्ध रक्त शिराओं के द्वारा आती है दाएं अलिंद में, फिर दाएं अलिंद से दाएं निलय में जाता है अशुद्ध रक्त, फिर दाएं निलय से अशुद्ध रक्त पल्मोनरी धमनी के द्वारा कहाँ जाता है, फेफड़ों में शुद्ध होने के लिए, वहाँ पे शुद्ध होकर के फिर पल्मोनरी शिरा के द्वारा बाएं अलिंद में आता है, फिर बाएं निलय में जाता है, बाएं निलय से एरोटिक वाल्व के रास्ते महाधमनी में जाता है, फिर महाधमनी से समस्त कोशिकाओं में भेज दिया जाता है। तो यहाँ पे हृदय के दाहिने निलय से रक्त बहता है, किसमें बहता है, तो फुफ्फुसी धमनी यानी कि पल्मोनरी धमनी आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C, pulmonary artery. Question number seven है, शारीरिक शिक्षा का कार्य क्षेत्र में शामिल है। तो स्वास्थ्य शिक्षा, खेलकूद गतिविधियां, कैंप डालना और नेतृत्व करना, ये सभी चीज़ें शारीरिक शिक्षा का जो कि क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, ओलंपिक खेलों की अवधि कितने दिनों की होती है? दोस्तों आप सबको पता है what is the duration of Olympic games, तो दोस्तों सोलह दिन की होती है। अब क्वेश्चन ये आ सकता है कि ये जो ओलंपिक गेम की सोलह दिन की अवधि कब से प्रारंभ है, कब से सोलह दिन का हो रहा है? तो दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठाईस एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक से सोलह दिन की अवधि खेल ओलंपिक की की गई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कुछ भी क्वेश्चन इसमें पूछ दिया जा रहा है तो यह जरूर याद रखिएगा। उन्नीस सौ अट्ठाईस एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक से सोलह दिन की ओलंपिक खेल आयोजन हो रहा है। क्वेश्चन नंबर नौ है कि खेल क्रीड़ाओं से व्यक्ति बल, गति, संतुलन के कौशल, नैतिकता और संवेगों पर नियंत्रण करता है। बात सही है। यह कथन किसका है? इस यह कथन है दोस्तों रूसो का। किसका कथन है यह? रूसो का।
रूसो जो है प्रकृतिवादी, प्रकृतिवाद के हैं, दार्शनिक हैं, ने शारीरिक लाभ के साथ साथ प्राकृतिक नैतिकता का भी साधन स्वीकार किया है। उनके अनुसार खेल क्रीड़ाओं से व्यक्ति न केवल बल, गति, संतुलन आदि के कौशल सीखता है, वह नैतिकता भी प्राप्त कर सकता है। उसे अपने संवेगों पर नियंत्रण करने तथा उन्हें वांछनीय धाराओं में प्रवाह करने का अवसर भी प्राप्त होता है। तो ये रूसो का कथन है। क्वेश्चन नंबर टेन है, टायलिन नामक एंजाइम किसमें पाया जाता है? Where is the enzyme called ptyalin found? तो आप सबको पता है टायलिन नामक एंजाइम जो है हमारे मुख में लार ग्रंथि होती है, उसे स्रावित लार में पाई जाती है। तो आप सबको पता है यहाँ पे सलाइवा आपका राइट आंसर हो जाएगा, सलाइवा यानी कि लार में। जैसे कि दोस्तों हमारा लार ग्रंथि तीन जोड़ी होती हैं, तीन आ, एक तरफ के जबड़े में और दूसरे तरफ के जबड़े में तीन, ठीक है, पैरोटिड, सबमैंडिबुलर, सबलिंगुअल, तीन जोड़ी होती हैं और जिसमें से लार स्रावित होता है। और लार ग्रंथि के कार्य जो है ये भौतिक और रासायनिक दो गुणों से पाचन करता है। जैसे कि भौतिक क्रिया में इस क्रिया द्वारा यह मुख को नम रखता है तथा जीभ को साफ रखता है, जिससे यह खाए हुए भोज को, भोजन को गीला व चिकना करके उसे सरलता से निगलने योग्य बनाता है। दूसरा होता है रासायनिक क्रिया में यह क्रिया टायलिन नामक एंजाइम के कारण होती है। टायलिन जो दो प्रकार के एंजाइम इसमें निकलता है, टायलिन और लाइसोजाइम। टायलिन जो होता है कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, यानी स्टार्च को माल्टोज में बदलता है, इसलिए इसको सैलिवरी एमाइलेज भी कहते हैं। दूसरा एंजाइम होता है लाइसोजाइम, जो भोज्य पदार्थों के साथ आए हुए हानिकारक जीवाणुओं को मारने का काम करता है। यह लाइसोजाइम आंसू, लार, पसीना में पाया जाता है। और हमारे लार में जो है निन्यानवे दशमलव दो परसेंट जल होता है, याद रखिएगा, जो भोजन को गीला बनाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, प्रथम प्राचीन ओलंपिक खेल कब शुरू हुए थे? When were the first Asian Olympic Games held? तो आप सबको पता है जो प्राचीन ओलंपिक गेम था सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से तीन सौ छियानवे ईस्वी तक कुल दो सौ तिरानवे ओलंपिक संपन्न हुए, बारह सौ वर्षों तक चला। यह यूनान के एथेंस में होता था, संपन्न होता था। और एकाएक तीन सौ चौरानवे ईस्वी में रोम के तत्कालीन सम्राट थियोडोसियस प्रथम ने इस पर रोक लगा दिया। ठीक है, दो चीज़ें यहाँ पे याद रखिएगा, तीन सौ चौरानवे ईस्वी में रोम के तत्कालीन सम्राट थियोडोसियस प्रथम ने इस पर रोक लगा दिया प्राचीन ओलंपिक पर, और तीन सौ, चार सौ छब्बीस ईसा पूर्व ईस्वी में थियोडोसियस सेकेंड ने इसके स्टेडियम को ही ध्वस्त करा दिया था। स्टेडियम ध्वस्त कराने वाला आपका उत्तराखंड एलटी में पूछा था, प्रथम वाला थियोडोसियस सेकेंड वाला पूछा था। उसके बाद क्या हुआ था कि भूकंप, भूकंप आया, फिर एल्फियस नदी ने ओलंपिया को नष्ट कर दिया और जीयस तथा क्रोनोस के पवित्र मंदिर को भी नष्ट कर दिया। आपको प्राचीन ओलंपिक के बारे में डिटेल में जानना है दोस्तों तो प्राचीन ओलंपिक वाले वीडियो को जरूर देखिए, मैंने उसमें अच्छे से बताया हुआ है।
क्वेश्चन नंबर बारह है, पुरुष वर्ग के भाला प्रक्षेपण हेतु भाले की अधिकतम लंबाई कितनी होती है? The maximum length of javelin throw in men's category. तो दोस्तों पुरुष वर्ग के लिए भाला की जो लंबाई होती है 260 से 270 मीटर होती है, 260 से दो सौ सत्तर सेंटीमीटर होती है। तो मीटर में क्या हो जाएगा? दो दशमलव छः जीरो मीटर से दो दशमलव सात जीरो मीटर। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन पूछा क्या है? क्वेश्चन पूछा है कि अधिकतम लंबाई को उतना होगा, तो दो साठ से दो सत्तर मीटर है, सेंटीमीटर है, तो जो अधिकतम होगा उसको लिया जाएगा। तो अधिकतम क्या हो जाएगा? Two point seven zero metre, ठीक है, two point seven zero metre. यानी कि जो पुरुषों की भाले की लंबाई होती है दो साठ सेंटीमीटर से दो सौ सत्तर सेंटीमीटर और महिलाओं के लिए दो सौ बीस सेंटीमीटर से दो सौ तीस सेंटीमीटर होती है। और इसकी जो धावन पथ होता है छत्तीस दशमलव पाँच जीरो मीटर होता है और चौड़ाई जो होता है चार मीटर चौड़ा होता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, महिला वर्ग में सौ मीटर बाधा दौड़ का कीर्तिमान स्थापित करने वाली भारतीय महिला कौन है? तो आप जानते हैं दोस्तों, who is the Indian women who holds the record in hundred metre hurdles in women's category. तो दोस्तों आप सबको पता है पीटी उषा का नाम जो है सौ मीटर में इन्होंने सौ मीटर में इन्होंने कब हुआ था? पीटी उषा ने सौ मीटर में तेईसवां ओलंपिक उन्नीस सौ चौरासी लॉस एंजल्स अमेरिका में चार पीटी उषा चार सौ मीटर दौड़ में फाइनल के लिए क्वालिफाई की थी और ये सौ मीटर में भी बाधा दौड़ में कीर्तिमान स्थापित करने वाली भारतीय महिला थी और इनको पायलो एक्सप्रेस उड़न परी के नाम से जाना जाता है। जैसे कि दोस्तों ओलंपिक में चार सौ मीटर बाधा दौड़ में इन्होंने क्वालिफाई किया था फाइनल में, याद रखिएगा उन्नीस सौ चौरासी लॉस एंजल्स में अमेरिका में, तभी से उनको पायलो एक्सप्रेस उड़न परी नाम से मशहूर हुई। और जो सौ मीटर बाधा दौड़ में कीर्तिमान स्थापित करने वाली भारतीय महिला भी ये बनी है और ओलंपिक में क्वालिफाई करने वाली भारतीय महिला भी बनी है बाधा दौड़ में, ठीक है। ये छठी ट्रैक एंड फील्ड चैंपियनशिप प्रतियोगिता में सौ मीटर और दो सौ मीटर और चार सौ मीटर और चार गुणे सौ मीटर रिले दौड़ में स्वर्ण पदक जीते और उन्नीस सौ तिरासी में इनको अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया और दो हज़ार में भारतीय ओलंपिक संघ ने शताब्दी की सर्वश्रेष्ठ भारतीय महिला खिलाड़ी को का सम्मान भी इनको दिया गया। और पीटी उषा का पूरा नाम है पल उल्ला खंडी थक्के परमवीर उषा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, वेटन एक्सचेंज जोन की रेखा किस रंग की होती है? तो what is the colour of baton exchange zone line? तो दोस्तों जैसा कि जो स्क्रैच लाइन होती है सौ मीटर की, आ, उसके 10 मीटर आगे 10 मीटर पीछे बेटन एक्सचेंज दो, बेटन एक्सचेंज जोन 20 मीटर की होती है। उससे पहले 10 मीटर का आपका एक्सीलरेशन जोन होता है। जो बेटन एक्सचेंज जोन होता है, जहाँ पे एक खिलाड़ी दूसरे खिलाड़ी को बेटन हाथ में पकड़ाता है, वो रेड कलर की होती है, यानी लाल रंग की होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 है, क्रिकेट पिच के सेंटर में बाउंड्री लाइन की दूरी कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो कम से कम पूछा है तो 65 गज हो जाएगा, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा पूछता तो 75 गज हो जाता, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 है, त्वचा की चोट है जो आमतौर पर किसी उपस्कर विशेष के साथ घर्षण या जिस जगह अस्थि त्वचा के काफ़ी नज़दीक हो उसे जगह पर गिरने की वजह से लगी चोट को कारण होते हैं। दोस्तों ये रगड़ना हो गया आपका एब्रेजन, खरोच आपका ऑप्शन नंबर बी आपका एब्रेजन आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 17 है, मनोविनोद से आप क्या समझते हैं? What do you understand by recreation, यानी मनोरंजन से आप क्या समझते हैं? इसमें व्यक्तिगत आनंद होता है, किसी का जबरदस्ती नहीं होता है कि आप इसको करिए ही, पर्सनल प्लेजर होता है, ठीक है, पर्सनल प्लेजर होता है, स्वयं को प्रसन्न करने वाली क्रियाएं, मनोरंजन, मन का रंजन, ठीक है। और रिक्रिएशन का अर्थ इंग्लिश में हो जाएगा री प्लस क्रिएशन, यानी पुनः क्रिएशन, पुनः प्राप्त करना, पुनः ताज़ा हो जाना। क्वेश्चन नंबर 18 है, सीटिंग ब्लॉक शब्द किस खेल से संबंधित है? The term sitting block is related to which sports. दोस्तों आपको पता है कि सीटिंग ब्लॉक जो है कबड्डी में प्रयोग होता है, जो इन लाइन से 2 मीटर दूर पर कोर्ट के दोनों तरफ 6 खंडों में बटा हुआ एक गुणे आठ मीटर का ब्लॉक होता है, जहां आउट होने वाले खिलाड़ी पुनः अपनी बारी की प्रतीक्षा में बैठे रहते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, महिला के लिए जेवलिन का भार कितना होता है? Weight of javelin for women, तो वुमेन के लिए होता है 600 ग्राम और मेन के लिए होता है 800 ग्राम। क्वेश्चन नंबर 20 है, पर्यावरण की मांगों को पूरा करने की मनुष्य की क्षमता है। The ability of man to meet the demands of the environment is. तो दोस्तों पर्यावरण की मांगों को पूरा करने की मनुष्य की क्षमता को हम कहते हैं, तो यहाँ पे एक एक, मनुष्य की क्षमता को हम फिटनेस कहते हैं, फिटनेस। तो यहाँ पे इंग्लिश वर्जन देख लीजिएगा, जहाँ पे भी फिटनेस होगा वहाँ पे आंसर लगा दीजिएगा। तो नियमित व्यायाम स्वास्थ्य तथा दक्षता, हेल्थ एंड फिटनेस में सुधार लाता है। स्वास्थ्य को पूर्ण मानसिक, शारीरिक और सामाजिक रूप से अच्छा बनने के रूप में परिभाषित किया जाता है। इसमें दुर्घटना न हो, दक्षता यानी फिटनेस पर्यावरण की मांगों को पूरा करने के लिए क्षमता है। Fitness is the ability to meet the demands the environment, याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, यदि कोई खिलाड़ी प्रशिक्षक की देखरेख में सीखे हुए कौशलों का अभ्यास करता है तो उसे हम क्या कहते हैं? The player practices the skill learn under the supervision of coach, what is it called? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर एग्जैक्ट नहीं मिल पाया है। आ, जो भी इस क्वेश्चन का आंसर सही जिसको भी पता होगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा इक्कीस नंबर क्वेश्चन का, क्योंकि आपके घटना चक्र में इसको कोचिंग बोला गया है और अन्य बुकों में इसको ग्रूमिंग द स्ट्रोक कहा गया है, जैसे कि आपके यूथ कंपटीशन में भी इसको ग्रूमिंग द स्ट्रोक कहा गया है। तो कौन सा इसका राइट आंसर होगा ये एग्जैक्ट इसको नहीं कहा जा सकता है और मुझे कंफर्म नहीं है। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी दीजिएगा जिसको भी इसको अच्छे से याद हो। तो यहाँ पे क्वेश्चन आंसर दिया गया है ग्रूमिंग द स्ट्रोक और घटना चक्र में कोचिंग दिया गया है और यूथ कंपटीशन में ग्रूमिंग द स्ट्रोक दिया गया है। तो यहाँ पे आप निर्णय कीजिएगा क्या होगा। क्वेश्चन नंबर बाईस है, कैंप के लिए जगह का चुनाव करते समय आप किस चीज़ को ध्यान में रखेंगे? तो what thing will you keep in mind while choosing a place for camping? तो कैंप का चुनाव आप कर रहे हैं तो किस प्रकार की जगह का आप ध्यान रखेंगे? तो हमेशा आप रखेंगे दोस्तों जगह प्राकृतिक हो और शहर से दूर हो, ऐसे चीज़ों का ध्यान में रखेंगे। क्वेश्चन नंबर तेईस है, शिक्षा में खेल प्रणाली को लाने का श्रेय किसको जाता है? Who is credited with introducing sports system in education? तो दोस्तों इसको लाने का श्रेय है कॉल वे कुक को, जबकि किंडरगार्टन पद्धति को लाया था फ्रॉबेल ने, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, माइकल जॉनसन किस खेल से संबंधित है? Michael Johnson is related to which game? तो दोस्तों माइकल जॉनसन जो है एथलेटिक्स से संबंधित हैं। बहुत समय तक इन्होंने अपना वर्चस्व बनाया हुआ था सभी एथलेटिक्स खेलों में। जो दौड़ है रन, रन उनके रहने तक कोई इसमें वर्चस्व स्थापित नहीं कर पाया था। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, वॉलीबॉल में एंटीना का क्या रंग होता है? What is the colour of antenna in volleyball? तो दोस्तों जैसा कि वॉलीबॉल में प्रत्येक पार्श्व पट्टी के बाहरी किनारे पे एंटीना की जकड़ कर रखता है। एंटीना एक लचीला रॉड होता है या फाइबर ग्लास की बना होता है। प्रत्येक एंटीना जो है एक अस्सी, एक सौ अस्सी सेंटीमीटर यानी कि एक मीटर आपका होता है जो जाल होता है जो एक मीटर का उसमें रहता है, अस्सी सेंटीमीटर ऊपर उठा होता है और जो दस मीटर लाल और दस मीटर सफ़ेद रंगों में रंगा होता है। एंटीना को भी नेट का हिस्सा माना जाता है और पार करने का क्षेत्र सीमांकन होता है। यहाँ पे जो नेट का रंग होता है लाल सफ़ेद, दस मीटर लाल, दस सेंटीमीटर लाल और दस सेंटीमीटर से सफ़ेद से रंगा होता है, जो आपका नेट के ऊपर अस्सी सेंटीमीटर होता है वो।
क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, बास्केटबॉल खेल में दस मिनट का खेल समाप्त होने पर विश्राम का समय कितना होता है? What is the break time of basketball game after ten minutes of play? दोस्तों जैसा कि जानते हैं चार चार क्वार्टर्स में होता है, दस दस मिनट का चार क्वार्टर होता है, चालीस मिनट का गेम होता है, जिसमें से जो क्वार्टर ब्रेक होता है दो मिनट का होता है और जो मिड ब्रेक होता है ब्रेक होता है वो आपका दस से पंद्रह मिनट का होता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, एक सौ दस मीटर हर्डल दौड़ में प्रारंभ रेखा से प्रथम हर्डल की दूरी। एक सौ दस मीटर हर्डल दौड़ में, बाधा दौड़ में प्रारंभिक रेखा से प्रथम हर्डल की दूरी कितना होती है? In a one hundred ten metre hurdle race the distance of the first hurdle from the start line. तो दोस्तों एक सौ दस मीटर बाधा दौड़ में जो बाधा की प्रारंभिक रेखा से प्रथम बाधा की जो दूरी होती है वह तेरह दशमलव सात तीन मीटर होती है। ठीक है, जैसे कि बाधा दौड़ में सभी बाधाओं में एक सौ दस मीटर, सौ मीटर, चार सौ मीटर, एक सौ दस मीटर और सौ मीटर, एक सौ दस मीटर पुरुष के लिए होता है और चार सौ मीटर पुरुष और सौ मीटर महिला, चार सौ मीटर महिला होता है। तो एक सौ दस मीटर पुरुष का जो है प्रारंभ रेखा से प्रथम हर्डल की दूरी तेरह तेरह दशमलव सात दो मीटर होता है, सौ मीटर महिला के लिए तेरह मीटर होता है, चार सौ मीटर महिला पुरुष दोनों के लिए पैंतालीस मीटर होता है। ठीक है, तो हर्डल रेस का मैं वीडियो बनाई हूँ, एथलेटिक्स वाले Playlist में जाइए और देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, भारत में सर्वप्रथम किस समाचार पत्र के द्वारा खेल समाचारों को प्रकाशित किया गया था? Which newspaper first published sports news in India? दोस्तों इसका भी आंसर कंफर्म नहीं है, क्वेश्चन बुक में द हिंदू दिया हुआ है। ठीक है, क्वेश्चन का आंसर बुक में द हिंदू दिया हुआ है, मैं इसमें कंफर्म नहीं हूँ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर उनतीस है, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला कब शुरू हुआ? तो आप सबको पता है सात मई उन्नीस सौ इकसठ को शुरू हुआ। तत्कालीन केंद्रीय मंत्री डॉक्टर के एल श्रीमाली ने इसको सात मई उन्नीस सौ इकसठ को इसका उद्घाटन किया था और उन्नीस सौ तिहत्तर में इसका उद्घाटन किया था, तो उसका नाम एन एस एन I S था, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान। फिर उन्नीस सौ तिहत्तर में छिहत्तरवें जयंती पर सुभाष चंद्र के इसका नाम N S N I S Netaji Subhash national institute of sports रख दिया गया। क्वेश्चन नंबर तीस है कि प्राचीन ओलंपिक खेलों का आरंभ किसने किया था? Who started the ancient Olympic game? तो दोस्तों आप सबको पता है जो यूनान में सात सौ छिहत्तर से तीन सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से तीन सौ चौरानवे ईस्वी तक कुल दो सौ चौरानवे खेल खेले गए और प्रत्येक चार वर्ष बाद यूनान की राजधानी एथेंस में होता था।
क्वेश्चन नंबर इकतीस है, पोल वाल्ट में क्रॉस बार की लंबाई कितनी होती है? तो पोल वाल्ट यानी कि बांस कूद, पोल वाल्ट यानी कि बांस कूद में बांस के जो क्रॉस बार होता है उसकी जो लंबाई होती है 4.50 मीटर होता है। कितना होता है? 4.50 मीटर। तो पोल वाल्ट यानी बांस कूद में जो क्रॉस बार की लंबाई होती है 4.50 मीटर होती है और हाई जंप में जो क्रॉस बार होती है उसकी लंबाई 4 से 4.2 मीटर होती है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, शारीरिक शिक्षा के सिद्धांत निम्न में से किस पर ज़्यादा आधारित है? तो दोस्तों अनुभव या सूझबूझ, परंपरा, रीति या दार्शनिक विचार, थोड़ा थोड़ा सब पर आधारित है, बट सबसे ज़्यादा आधारित है प्रक्रिया से संबंधित वैज्ञानिक नियमों पर। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, कार्यनीति शीघ्रगामी विश्राम किस खेल से संबंधित है? Strategy fast break is related to which sports. तो फास्ट ब्रेक शब्द यानी शीघ्रगामी विश्राम शब्द किस खेल से संबंधित है? दोस्तों यह बास्केटबॉल से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? बास्केटबॉल से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है कि शारीरिक शिक्षा का एक प्रमुख लक्ष्य शारीरिक सक्षमता है। शारीरिक सक्षमता का चरण दर चरण उपागम है। तो दोस्तों यहाँ पे चार लाइन दिया गया है, उसमें सबसे स्टेप बाय स्टेप आपको अरेंज करना है। तो सबसे पहले हम किसी चीज़ को ऑब्जर्वेशन करेंगे, उसको हम नियोजन करेंगे। तो सबसे पहले हम सक्षमता और शारीरिक कार्यकलाप का स्व आकलन और स्व नियोजन करेंगे, यानी सबसे पहले दो हो जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसका अध्ययन करेंगे, ठीक है, दो के बाद थ्री हो जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, उस कार्यकलाप को करेंगे, व्यायाम करेंगे, तो वन हो जाएगा। उसके बाद उस चीज़ में हम जीवन पर्यंत अपना लाइफ स्टाइल बना लेंगे, सारे क्रियाकलाप में जीवन पर्यंत संलग्न होंगे, तो फोर हो जाएगा। इस प्रकार दो तीन एक चार किसमें है दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए में आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है कि प्रतियोगिता के प्रकार हैं, तो नॉकआउट, चैलेंज, लीग, टूर्नामेंट, ये तीनों के तीनों प्रतियोगिता के प्रकार हैं। उपरोक्त सभी राइट होगा। जो प्रतियोगिता टूर्नामेंट है वो चार प्रकार के हैं, नॉकआउट, लीग, कॉम्बिनेशन, चैलेंज। चारों टूर्नामेंट के बारे में आप डिटेल में देख लीजिए दोस्तों, इतनी अच्छे से मैंने बताया हुआ है शॉर्ट में ट्रिक के साथ को कि आपको बुक पढ़ना ही नहीं पड़ेगा, आसानी से आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा चारों टूर्नामेंट। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, यह परिभाषा किसने दी है कि मनोविज्ञान मनुष्य और अन्य प्राणियों के आचरण और मानसिक प्रक्रिया का वैज्ञानिक अध्ययन है? तो दोस्तों इस physiology is the scientific study of the behaviour and mental process of human and other animals. तो इस परिभाषा को दिया है, डेफिनेशन को दिया है क्रुक्स और स्ट्रेन ने।
क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, निम्न में से किस ओलंपिक का सर्वप्रथम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर टेलीविजन पर प्रसारण हुआ था? तो दोस्तों यह हुआ था 1956 शीत ओलंपिक में सर्वप्रथम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर टेलीविजन पर प्रसारण हुआ था, जबकि आकाशवाणी पर प्रसारण सबसे पहले हुआ था 1936 बर्लिन ओलंपिक में, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, बी एस चौहान किस खेल से संबंधित हैं? तो B S Chauhan is related to which game? तो ये डेकाथलान से संबंधित है दोस्तों। वी एस चौहान किस खेल से संबंधित है? ये डेकाथलान से संबंधित है। डेकाथलान दस स्पर्धाएं होती है दो दिन का, चार ट्रैक और छः फील्ड इवेंट। और इसको मैं ट्रैक के साथ बताया हुआ डेकाथलान, हेप्टाथलान और पेंटाथलान, ट्राइथलान चारों के बारे में आप एथलेटिक्स वाले Playlist में जाइए और ट्रिक के साथ वहाँ पे देखिए। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? Deodhar trophy is related to which game? तो आप सबको पता है देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है, तो देवधर नाम से ही आपको पता चल गया होगा। देवधर ट्रॉफी क्रिकेट से, क्रिकेट से संबंधित है। किससे? क्रिकेट से। दोस्तों शब्दावली जरूर पूछता है, तो क्रिकेट से संबंधित है आप, और यह सीमित ओवर की अंतर क्षेत्रीय प्रतियोगिता से संबंधित ट्रॉफी है। क्वेश्चन नंबर चालीस है कि प्रेशर ट्रेनिंग का आविष्कार किसने किया था? Who invented pressure training? तो प्रेशर ट्रेनिंग यानी कि दबाव प्रशिक्षण का जो आविष्कार है विंटन बॉटम ने किया था। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का, रोहिंगटन बारिया ट्रॉफी दी जाती है। Rohinton Baria trophy is given in, तो किस खेल में दिया जाता है रोहिंगटन बारिया ट्रॉफी? तो यह भी क्रिकेट से संबंधित है दोस्तों, रोहिंगटन बारिया ट्रॉफी भी क्रिकेट में दिया जाता है, ठीक है। और यह अंतर विश्वविद्यालय प्रतियोगिता से संबंधित ट्रॉफी है, अंतर विश्वविद्यालय, एक विश्वविद्यालय से दूसरे विश्वविद्यालय के बीच, यानी कि यह इंट्रा एक्स्ट्रा मूलर प्रतियोगिता हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये इकतालीस क्वेश्चन था दोस्तों आज के सेशन में। I hope कि सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए, जो भी गलतियाँ होंगी हम सब मिलकर उसको सॉल्व करेंगे और आगे बढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में, तब तक के लिए जय हिंद।